नमस्कार आदाप आपका मेरी अपनी महिफिल में एक बार फिर स्वागत है इस तक्वाल है जियां वही महिफिल जिसमें मैं आपको आजकर सादत असन मंटो के अफसाने सुना रहा हूँ आज मैं आपको सुना रहा हूँ उनका अफसाना तकी काटिब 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 कालिक्राफर को कहते हैं अब तो खेर कंप्यूटर आ गये हैं और अर्दू के अख़बारात किताबें में अगयर आप कंप्यूटर पर सेट होती है बट एक जमाना था जब उर्दू के लिए छपाई में कोई ऐसा साधन नहीं था जिससे सेटिंग की जा सके ना पॉइंट्स थे ना फॉंट्स थे उस जमाने में सारे काटिब लिखा करते थे अख़बारात किताबें हर चीज कातिब लिखते थे और कातिबों के लिखने के बाद वो छपती थी तो यहाँ जिकर उन कैलिग्राफर्स का है जिसमें से एक का नाम तकी है इसलिए अफ्साने का उन्वान है तकी कातिब आईए सुनते हैं वली मुहमद जब तकी को पहली मरतबा दफ्तर में लाया तो उसने मुझे गतन मतासर ना किया लखनव और दहली के जाहिल और खुदसर कातिबों से मेरा जी जला हुआ था एक था उसको जा बेजा पेश डालने के बुरी आदत की मौत को मूत और सौत को सूथ बना देता था मैंने बहुत समझाया नगर वो ना समझा था उसको अपने साहबेश जबान होने का बहुत जों था मैंने जब भी उसको पेश के मामले में हुएक आन्यूस कि मामले में आप उस से कुछ नहीं कह सकते मैंने उसे और कुछ ना कहा और उस्थत कर दिया उसकी जगाए एक दिल्ली के कातिब ने ले ली और सब ठीक था मगर उसको इसलाह करने का ख़ब था और इसलाह भी ऐसी कि मेरी आँखों में खून उतरा आता था कोई मजमून था मैंने उसमें ये लिखा उसके हाथ पाओं के तोते उड़ गए मैंने उसका मजाख उड़ाया तो वो खालिस दहलवी लब लहजे में बड़बड़ा था मुलाजबत से अलाइदा हो गया रामपुर का एक कातिब था बहुत ही खुशकत मगर उसको इक्तसार के दोरे पड़ते थे सत्रें की सत्रे और पहले के पहले खायब करते था जब उसको पूरा सफ़ा दोबरा लिखने को कहता तो वो जवाब देता इतनी मेहनत मुझसे ना होगी साब वोट में लिख दूगा वोट में लिखवाना मुझे सखत ना पसंद था चुनाएंसे ये रामपूरी कातिब भी ज़्यादा दिन दफ्तर में नाटिक सका वली मुहमद हेट कातिब था वो जब तकी को पहली मरतबा दफ्तर में लाया तो उसने मुझे कतन मतासर रा किया खत का नमूना देखा खास अच्छा नहीं था दायरों में पुख्तगी रही थी मैं गुझान लिखाई का कालकायर हूँ कुछ हद्रा लिखता था काम उम्र था अंदाज गुफ्तगू में अजीब कस्त्म की बौकलाहर थी बात करते वक्त उसका एक बासू हिलता रहता था जैसे क्लॉक का पेडूलम रंग सफेद था बालाई होट पर भूरे महीन बाल थे ऐसा मालूम होता था कि उसने खुद किताब की स्याही से हलकी हलकी बूचे बनाई है मैंने उसे चैनल रोज के लिए रखा मगर उसने अपनी शराफत महनत और ताबेदारी से दफ्तर में अपने लिए मुस्तकिल जगा पेड़ा कर लिए वली मुहमद से मेरे तालुकाद बहुत बेतकल्फ थे जिनसियात के मुतालिक अपनी मालूमात में अदाफा करने के लिए वो अक्सर मुझसे गुफ्तगू किया करता था उस दौरान मुहमद तकी खामोश रहता औरत और मर्द के जिनसी तालुक का जिकर खुले अलफाज में आता तो उसके कान की लवें सुर्ख हो जाती वली मुहमद जो के शादी शुता था उसको खालिस पंजाबी अंदाज में चेड़ता मंटो साब इसका मुर्दा खराब हो रहा है इस से कहिए के शादी कर ले जब भी कोई फिल्म देख कर आता है सारी राद कर्वटे बदलता रहता है तकी आप तोर पर छेमते वें कहता मंटो साब जूट बोलता है वली मुहमद की स्याह नकिली मुचे ठिरकने लगी और ये भी जूट है मंटो साब कि ये चाली बिल्डिंग की यहूदी छोक्रियों की नंगी तांगे देखकर उनकी नक्षा कशी किया करता है तकी की नाग की चोच पर पसीरे के कत्रे नमोदार हो जाते मैं तो मैं तो ड्राइंग सीख रहा हूँ वली मुचे उसे और छेड़ता ड्राइंग चेहरे की सीको ये किस ड्राइंग मास्टर ने तुम से कहा कि पहले नंगी राँ उसे शुरू करो मुच्मद तकी करीब करीब रो देता चुनाँचे मैं वली मुहम्मद को मना करता कि उसे ना छेड़ा करे उस पर वली मुहम्मद कहता मंटो साहाब मैं इसके वालिज साहाब से कह चुका हूँ आप से भी कहता हूँ इस लवन्डे की शादी करा दीजिए और इसका मुर्दा बिलकुल खराब हो जाएगा मुहम्मद तकी के बाप से मेरी मुलाकात हुई दाड़ी वाले बजर्ग थे नमाज रोजे के पाबंग थे पर महराब बिंडी बजार में वली मुहम्मद की चराकत में घी की एक छोटी सी दुकान करते थे मुहम्मद तकी से उनको बहुत महुत महबत थी बाते करते वे आपने मुझे कहा तकी दो बरस का था कि उसकी वालिदा का इंतकाल हो गया खुदा उसको अगरी के रहमत करे बहुत ही नेक बीवी थी मंटो सहाब यकीन जानी है उसकी मौत के बाद अजीजों और दोस्तों ने बहुत जोड़ दिया कि मैं दूसरी शादी कर लूँ मगर मुझे तकी का ख्याल था मैंने सोचा हो सकता है कि मैं उसकी तरह से गाफिल हो जाऊ चुनाँचे दूसरी शादी के ख्याल को मैंने अपने करीब तक ना आने दिया और इसकी परवरिश खुद अपने हाथों से की अल्ला का बड़ा फजल करम है कि उसने मुझ गुनेगार को सुर्खरू किया खुदा इसको जिन्दगी और नेकी की हिदायत दे मुहमत तकी अपने बाप के इसार की हमेशा तारीफ किया करता था बहुत कम बाप इतनी बड़ी कुर्बानी कर सकते हैं अबा जवान थे अच्छा खाते थे चाहते तो चुटकियों में उनको अच्छी से अच्छी मीवी मिल जाती लेकिन मेरी खातिर उन्होंने तजरुत की जिन्दगी बसर की इतनी महबबत और इतने प्यार से मेरी परवरिश की कि मुझे मा की कमी महसूस नहूने ती वली मुहमत भी तकी के बाप का मुत्रिफ था मगए उससे सिर्फ ये शिकायत थी कि मुलाना जरा संकी है मन्तों साब आदमी बहुत प्यारा है अच्छा है कारोबार में सोला आने खरा है तकी से बहुत प्यार करता है लेकिन ये प्यार मैं अपने अहसासाद की अलफास में पेश करूँ उसका प्यार हद से बढ़ा हुआ है यानि वो उससे इस तरह प्यार करता है जिस तरह कोई हासिद आशिक अपने माश्यूक से करता है मैंने वली मुहम्मद से पूछा तो मगरा मतलब वली मुहम्मद ने अपनी मूचों की नोकें दुरुस्त की मतलब वतलब मैं नहीं समझा सकता आप खुद समझ लीजिए मैंने मुस्कुरा कर कहा भाई तुम जरा वजाहा से काम लो तो मैं समझ जाऊंगा वली मुहम्मद ने सुर्खिया लिखने वाले कलम को कपड़े के चीठरे से साफ करते वे कहा मौला ना संकी है मुझे मालूम नहीं क्यूँ तक ही कहता है कि पहले उनके प्यार और उनकी शवकत का ये रग नहीं था जवाब है यानि पिछले चंद बरसों से आपने अपने फरजंद अर्जोबन से पूज गूज का लामतनाही सिलसिला शुरू कर रखा है लामतनाही ठीक इस्तेमाल हुआ है न मंटो साथ हाँ ठीक इस्तेमाल हुआ है हाँ ये पूज हूज का सिलसिला है क्या यही तुम रात को देर से क्यों है सफेद गली में क्या करना गए थे वो यहूदन तुम से क्या बात कर रही थी इतनी फिल्में क्यों देखते हो तुम बाइक ला के फल पर बैठे क्या बाते कर रहे थे क्या वो तुम्हे वर सभाला तो नहीं राता के शादी कर लो वैंसे वली मुहंद से पूछा वर सालाना क्या हुआ मालूं ने लिकिन मुलाना समझते हैं कि तकी का हड़ दोस्त उसे शादी के लिए वरगलाता है मैं उसको वरगलाता तो नहीं लेकिन ये जरूर कहता हूँ और अक्सर कहता हूँ कि जाने मन शादी कर लो वरना तुम्हारा मुर्दा खराब हो जाएगा और मंटो साथ मैं आपको खुदा की गसम खाकर कहता हूँ कि लड़के को एक अदद बीवी की अशद जरूरत है चार पांच बरस गुजर चुके थे मुहमत तकी की मुचों के भूरे बाल अब महीन नहीं थे हर रोज दाड़ी मुडाता था तेड़ी मांग भी निकालता था और दफ्तर में जब जिनसियात के बुटालिक गुटबु चिड़ती तो वो खलम दाटों में दबा कर खौर से सुनता औरत और मर्द के जिनसी तालुक का जिक्र खुले अलफास में होता तो उसके कान की लवें सुर्क ना होती मुहमद तकी को बीवी की जरूरत हो सकती थी एक दिन जबके और कोई दफ्तर में नहीं था और अकेला तकी तख्त पर दिवार के बीच लगाए पर्चे की आखरी कौपी मुकमल कर रहा था मैंने उसके खदो खाल का गोर से मौइना करते वे पूछा तकी शादी क्यों नहीं करते हैं सवाल अचानक किया गया था तकी चौप पड़ा जी मेरा ख्याल है तुम शादी कर लो तकी ने कलम कान में अरसा और किसी खदर शर्मा कर कहा मैंने अप्पा से बात की है क्या कहा उन्होंने तकी तफसील से कुछ कहना चाहता था मगर ना कह सका जी वो कुछ ने वो कहते हैं अभी इतनी जल्दी क्या है तुम्हारा क्या ख्याल है जो उनका है इस जवाब के बाद गुफ्तगू का सिलसला बनकता हो गया तकी ने पर्चे की आखरी कौपी मुकमल की और से जोड़ कर चला गया चन्द दिन के बाद वली मुहम्मद ने तकी की मौजूदगी में मुझसे कहा मंटो साब कल बड़ा लफ़ड़ा हुआ मौला ना और तकी में धेंपटास होते होते रहे गई धेंपटास वली मुहम्मद यू तो अर्दू बोलता था लेकिन पंजाबी और बंबई की अर्दू के कई अलफाज मज़ा पैदा करने के लिए इस्तेमाल करने का आदी था तकी ने उसकी बात सुनी और खामोश रहा वली मुहम्मद ने अपनी थिरक्ती वी नुकिली मुचों को आँखों का जाविया बदल कर देखा फिर उस जाविया को बदल कर उसने तकी की तरफ देखा आप इस जरूरत को मानता ही नहीं उसने बहुत समझाया मंटो साथ मगर मौला ना ने एक ना सुनी मंटो साथ ये क्या महावरा है एक ना सुनी मौला ना ने सुनी तो हजार थी लेकिन सुनी अनसुनी कर दी यह महावरे भी खूब चीज़े हैं और मौलाना भी अपने वक्त के एक लाजवाब महावरा है तक ही मुझसे मुखासी हुआ मंटो साथ इससे कहिए खामोश रहे वली मौम्मद बोला मंटो साथ इससे कहिए कि मौलाना के सामने खामोश रहा करे वो शादी की इजाज़त नहीं देते ठीक है बाप है वो इसका नफान अक्साल सोच सकते है बाप बेटी की चख जरूर हुई थी तक ही ने मौलाना से दर्खास की थी कि वो उसकी शादी किसी अच्छे घराने में कर दे यह सुनकर वो चिड़ गय थी और तक ही के दोस्तों पर बरसने लगे तुम्हारे दोस्तों ने तुम्हारी जड़ों में पानी फेर दिया जब मैं तुम्हारी उमर का था मुझे मालूम नहीं था कि शादी ब्याद किस जानवर का नाव है यह सुनकर तकी डड़ते ड़ते कहा यह आपकी शादी तो चौदा बरस की उमर में हुई थी मौला ने उसे डाटा तुम्हें क्या मालूम है तकी खामोश हो गया वो बहुत ही कमगो और फर्मा बर्दार किस्व का लड़का था और दो चार मरतबा उसने बेतकल्फ गुफ्तगू की और सुख खुरने का मौका दिया तो मुझे मालूम हुआ कि उसको बीवी की वाके तन जरूरत है उसने मुझसे एक रोज छेपते वे कहा मेरे ख्यालात आजकल बहुत परागंदा रहते हैं वली मुहम्मद शादी शुदा है वो जब अपनी बीवी के साथ बाहर जाता है तो मेरे दिल को जाने क्या होता है आपने एक दफ़ा एहसासे कम तरी के मतालब बातें की थी मुझे ऐसा मैसूस होता है कि मैं अनकरीब उसका शिकार होने वाला हूँ लगर क्या करूँ अब बा मानते ही नहीं मैं शादी की बात करता हूँ तो चिड़ जाते हैं जैसे कूँ जैसे शादी करना गुना है लेकिन मंटो साथ इस मिसाल का मेरे साथ क्या तालुग उन्होंने शादी की अलुरा को यह मनजूर नहीं था कि उनकी बीवी जिन्दा रहती उन्होंने बहुत बड़ी कुर्बानी की जो मेरे खातिर दूसरी शादी नहीं लेकिन वो चाहते हैं कि मैं कुवारा ही रहूँ मैंने पूछा क्यों तकी ने जवाब गिया मालूम नहीं मन्टो सब वो मेरी शादी के बारे में कोई सुनने के लिए तैयारी नहीं मैं उनकी बहुत इज़त करता हूँ लेकिन गलबातों बातों में चजबात से मगलूब होकर मैं गुस्ताख की कर बैठा क्या तकी ने इंतहाई नदामात के साथ कहा मैं मिन्नत समाज़त करते करते और समझाते समझाते तंग आ गया था कल जब उन्होंने मुझे कहा कि वो मेरी शादी के मुटालिक कुछ सुनने को तयार नहीं तो मैंने घुस्से में आकर उनसे ये कह दिया आप नहीं सुनेंगे तो मैं अपनी शादी का खुद बंदोबस्त कर लूगा मैंने उससे पूछा ये सुनका उलो ने क्या कहा अभी घर से निकल जाओ चुनाँचे कल रात मैं यहां दफ्तर में ही सोया मैंने शाम को वली मुहम्मद के जरीय मौलाना को बुलाया चंद जजबाती बाते हुई तो उन्होंने तकी को गले लगा कर रोना शुरू कर दिया फिर शिक्वे होने लगे मुझे मालूम नहीं था कि ये लड़का है जिसकी खातिर मैंने मैं तजरुद बर्दाश किया एक रोज मेरे साथ ऐसी गुस्ताख्य से पेश आएगा मैंने माओं की तरह इसे पाला खोसा आप सूखी खाई पर इसके लिए खुद अपने हाथों से घीमे गून गून कर पराटे पकाए मैंने बात काट कर कहा मौला ना ये कब आपके आइसानात को नहीं मानता आपकी खुर्बानिया इसके दिल और दिमाख पर नक्ष हैं आपने इतना कुछ किया क्या आप इसकी शादी नहीं कर सकते हैं बाबाब की तो सबसे बड़ी खाहिश ये होती है कि वो अपनी आउलाद को फलता फलता देखें आपके घर में बहु आएगी बाल बच्चे होंगे दादा जान बद कर आपको फखर मसरत ना होगा मुझे ख्याल है कि तकी को गलत फहिमी हुई है कि आप शादी के खिलाफ है मौला ना लाजवाब हो गए रुमाल से अपनी आँखें खुश्क करने लगे थोड़े तवक्फ के बाद बोले पर कोई ऐसा रिश्टा तो हो सॉरी आप हा कर दीजिए सब ठीक हो जाएगा वली मुहम्मद ने ये कुछ ऐसे अंदाज में कहा ये चलिए अंगूठा लगाई है मौला ना बेदग गए है लेकिन ऐसी भी जल्दी क्या है इस पर मैंने बुजर्गों का अंदाज इख्तियार करते वे कहा कारे खैर में देर देर नहीं होनी चाहिए आप औरों को छोड़िये खुद अपनी पसंद कर रिश्टा ढूलिये माशालला डोंगरी में सब लोग आप जानते हैं यहां बंबई में पसंद ना हो तो अपने पंजाब में सही कौन सा काले को सुदूर है मौला ना इस तर हिलाकर से फितना का जी हाँ मैंने तकी काज़े पर हाथ रखकर का लो भई तकी फैसला हो गया मौला ना को तुम जिदी बच्चों की तरह तंग ना करना मैं खुद इस मामले में उनकी बदद करूंगा यह कहकर मैं मौला ना से मुखातिब हुआ यहां कुछ खांदान है उनसे मेरी जान पैचान है मैं अपनी बीवी से कहूंगा वो लड़कियां देख लेगी तकी ने हौले से कहा आपकी बहुत महरबानी कई महीने गुजर गए मगर तकी की स्टाइड़ी की बाचित कहीं भी शुरू ना हुई वली मुहमद इस दोरान उसे बराबर उकसाता रहा वो अपने बाप के पीशे पड़ा नतीजा ये हुआ कि एक रोज मौलाना मेरे पास आया और कहा साकली स्टीर की तीसरी गली में नुकर की बिल्डिंग में शायद आप जानते ही हूँ यूपी का एक खांदान रहता है मैंने फॉराँ कहा आप कहिए मैं जानता हूँ मौलाना ने पूछा कैसे लोगे बेहत शरीफ जो सबसे बड़ा भाई है उसकी बड़ी लड़की मैंने सुना है अच्छी अच्छी है मैं पाक पैगाम भिजवा देता हूँ मौलाना घबरा गए नहीं नहीं इतनी जल्दी नहीं ये भी तो देखना है कि लड़की की शक्रो सूरत कैसी है मैं अपनी बीवी के जरीए मालूम कर लूँगा मेरी बीवी ने उस लड़की को देखा तो पसंद किया कुबूल सूरत थी तालीम इंटर तक थी तबियत की बहुत ही अच्छी थी ये सब खूबिया मौलाना से बयान कर दी गई वो लड़की के बाप से मिले जहेज और हक महर के मुतालिक बाचीद की ये अप्तिदाई मराहल बखेरो खूबी तैय हो गए तक ही बहुत खुश था लेकिन तीन महीने गुजर गए और बात वही की वही रही आखिर एक रोज मालूँ हुआ के लड़की वालों ने मजीद गुफ्तुबू से इंकार कर दिया है क्यूंकि वो तकी के बाप के मीन मेख से तंगा चुके है बार बार वो उनसे जा जाकर ये कहता देखिए लड़की के जहाज में इतने जोड़े हो बर्तोनों की तादाद ये हो लड़की नगर मेरी उदूल हुक भी की तो उसकी सदा तलाक होगी फिल्म देखने हर्गिस नहीं जाएगी पर्दे में रहेगी मैंने जब उनसे बेजा बातों का जिक्र तकी से किया तु अपने बाप की तरफ हो गया नहीं मन्टो साब लड़की वाले ठीक नहीं अबबा का ये कहना है कि वो मुझे जन्मूरीज बनाना चाहते है मैंने का ऐसा है तो छोड़ो किसी और जगा सही तकी ने कहा आप कोशिश कर रहे हैं मुझे ने डोगरी में अपने एक वाकिफ कार के जरिये से बात्ती चुरू कि सब कुछ तेह हो गया निकाह की तारीफ में मकरर हो गई मगर एकदम कुछ हुआ और सब कुछ रहे गया लड़की वालों को तकी पसंद था हट गए और लड़की का रिष्टा किसी और जगा पका कर दिया तकी ने फिर अपने बाफ की तरफदारी की और मुझे कहा ये लोग बड़े लाल्ची थे मंटो साब एक दौलतमन का लड़का मिल गया तो अपनी बात से फिर गया अब मैं शुरू से ही कहते तो ये लोग मुझे इमानदार मालूं नहीं होते लेकिन मैं खाम खाम उनके पीछे पढ़ा रहा कि जल्दी मामला तेह कीजिए कुछ हरसे के बाद तीसरी जगा कोशिश शुरू हुई यहाँ भी रतिजा से फर चौथी जगा बाद्ची चुरू हुई तो तकी ने मुझे से कहा मंटो साब वो लोग आप से मिलना चाहते है अन्य बड़े शौक से मिले मैं उनसे मिला आदमी शरीफ थे मौलाना से उनकी चंद मुखतसर बाते हुई मैंने तकी की तारीफे की मामला तै हो गया लेकिन चंद ही दिनों में गरवर पैदा हो गई लड़की के बड़े भाई ने किसी से सुना के मौलाना दुकान पर अपने एक डोस्त से कह रहे थे लड़की मेरे कहे पना चली तो मैं तकी की दूसरी शादी कर दूँगा ये सुनकर वो मेरे पास आया मैंने मौलाना को बुलाया उनसे पूछा तो दाड़ी पर हाथ फिर कर कहने लगे मैंने क्या बुरा कहा मैं ऐसी बहु घर में नहीं लाना चाहता जो मेरा कहान आमाने मैं तकी की शादी इसलिए कर रहा हूँ क्योंके मुझे आराम पहुंचे अजीब औ खरीब बनतिक थी मैंने पूछा आपको आराम जरूर पहुंचना चाहिए मगर आपकी ये मंतिक मेरी समझ में नहीं आती ऐसा मालूम होता है कि खाविद बीवी का रिष्टा आपकी समझ से बालातर है मोलाना ने किसी कदर खवगी के साथ का मैं खाविद रह चुका हूं में तो सब आपके खियालात, मेरे खियालात से बहुत मक्तलिफ है आपके साथ काम करके मुझे अफसोस है मेरे लड़के के खियालात भी बदल गए ये कहकर वो तकी से मखतिम मुखव हुए ना करे, उसके बाद देर तक बाते होती रही उन में से जो मैंने नतीजा निकाला, वो मैंने तक रिकल हो बता दिया, देखो बाई, बात ये है, कि तुम्हारे वालिद साहब, तुम्हारी शादी नहीं करना चाहते, यही वज़ा है कि हर बार कोई ना कोई शोशा छोड़ देते हैं कोई ना कोई बहाना ढून निकालते हैं ताकि मामला आगे ना पड़ने पाए मौला ना हामोश अपनी दाड़ी पर हाथ फेरते रहे तक ही ने मुझे से पूछा क्यों यह मेरी शादी क्यों नहीं कर रहा चाते हैं मेरे मुझे बेख्तियार निकल गया मौला ना का दिमाग खराब है मौला ना को इसकदर टैश आया कि मुझे जाग भर कर वाही तबाही बखने लगे मैंने तकी से कहा जाओ मौलाना को किसी जहनी शफा काने में ले जाओ और मेरी ये बात याद रखो जब तक इनका दिमाग दुरुस्त नहीं होगा तुम्हारी शादी हर्गिस हर्गिस नहीं करेंगे इनके दिमाग की खराबी का बायस वो कुर्बानी है जो इन्होंने तुम्हारे लिए किये मौलाना ने तकी का बाजू पकड़ा और मुझे सलवाते सुनाते चले गए वली मुहमद मेरे पास बैठा सब कुछ खामोशी से सुन रहा था इतनी देर वो अपनी नुकीली मुचों के वजूद से बिलकुल गाफिल रहा जब मौलाना और तकी चले गए तो उसने आँखों का जाविया दुरूस्त करके उनकी तरफ देखा और कहा मुदा खराब हो रहा है बेचारे का लेकिन मंटो साथ आपने बावन तोला और पावरत्ती की बात कही मौहावरा दुरूस अस्तिमाल हुआ है तुमने मौहावरा दुरूस इस्तिमाल किया है लेकिन अफसोस है कि मौलाना की तबियत साफ करते हुए मैंने मुनासिब और मौजूँ अलफाज इस्तिमाल ना किया बड़ा मलवन आदमी है जी वली मौहमद ने ये कहकर अपनी मूचों कहतीला बाल बड़े जोर से उखेड़ा और बड़ी संगीत की अख्यार करके मुझसे पूचा मन्टो साब क्या मतलब था आपका इस से कि मौलाना के दिमाग की खराबी का बायस वो गुर्बानी है जो उसने तकी के लिए किये बाद जरूर बावरां बावन तोला और पावरती की है लेकिन पूरी तरह मिरी सेहन में बैठी नहीं मैंने उसको समझाया बीवी की मौत के बाद एक वक्ती जजबा था जिसके तहत मौलाना ने तजरूत के दिन गुजारने का तहिया किया ये जजबा अपनी तबई मौत मरा तो आपके लिए दो सोग हो गए एक बीवी की मौत का दूसरा उस जजबे की मौत का वक्त गुजरता गया और मौलाना नीम के करेले बनते गए मुझे तो भई वली मौम्मबत पर बहुत तरस आता है एक शखस जिसने पच्चिस बरस तक अपने और और औरत के दर्मिहान एक दीवार हायल कर रखी हो वो किस तरह अपने जवान बेटे के पहलू में एक जवान औरत देख सकता है और वो भी नजरों के बहुत करी दूस्टे द 스डिन तकी ना आया वली मौमत के हाथ उसने किताबत का बिल भीज़ा दिया जो अदा कर दिया गया तकी को बहुत अफसोश था कि मैंने उसके बाप को बुरा भला का तकीना हया वली मुहमत के हाद उसने किताबत का बिल भिजवा दिया जो अदा कर दिया गया तकी को बहुत अफसोस था कि मैंने उसके बाप को बुरा भला का मैंने वली मुहमद से कह दिया मुझे कोई अफसूस दे तकी को मालूम होना चाहिए था कि उसका बाप जहनी और रुआनी तोर पर बीमार है लेकिन मुझे ये अफसूस जरूर है कि उसने काम छोड़ दिया वली मुहमद ने वापस आने को का मगर वो ना माना उसने किसी और दफ्टर में मुलाज़वत ना की और दुकान पर बैद कर घी बेशने लगा वली मुहमद ने जब जोड़ दिया तो उसने वही किताबत का काम भी शुरू कर दिया मैं एक काम से दहली चला गया तीन चार महिने वहां रहकर बंबई लोटा तो वली मुहमद ने प्रेटफॉर्म पर ये खबर सुनाई कि तकी की शाद्गी एक हफता पहले बाखेर और खूबी हो चुकी है मुझे यकीन ना आया लेकिन वली मुहमद ने कुरान की किसम खाकर कहा मन्टो साब मैं जूट नहीं कहता निकाह के छुआरे मैंने सवाल कर रखे हुए है जिसकी शादी ना होती जिसकी शादी ना होती हो उसके लिए अक्सीर साबित होंगे मैंने तकी को बुढ़ाया मगर वो ना आया तक्रीबन देड़ वहीने के बाद एक दिन अला सुबह वली मुहमद आया उसकी नुकीली मूचे ठिरक रही थी कहने लगा मन्टो साब कल धेंफटास हो गई बाप बेटे में तकी अपनी बीवी को लेकर चला गया कही कहां मालू नहीं ये कहकर आखों का जाविया बदलकर वली मुहमद ने अपनी नुकीली मूचें को देखा कुछ समझ में नहीं आता मन्टो साब लडाई का बायस मालूब नहीं हो सका मौला ना बिलकुल खामोश है मौला ना बहुत देर तक खामोश रहे उनका बेटा मौहमद तकी भी बंबई में वली मौहमद और उसके सातियों ने तकी को बहुत तलाश किया उसका कोई सुराग ना मिला बहुत दिनों बाद दिल्ली से मुझे तकी का एक खत मौसूल हुआ लिखा था बहुत दिनों से सोच रहा था कि आपको खत लिकूँ और हालाद से आगाह करूँ मगर जुरत साथ न देती थी मैं आप से दर्खास करता हूँ कि ये खत किसी और को ना दिखाईएगा आपने मेरे वालिद के मुतालिख जो कुछ कहा था ठीक निकला मैंने आपकी बातों का बुरा माना था इसलिए कि मुझे असलियत का इल्म नहीं था जो मुझे शादी के बाद बालुई मेरे वालिद का दिमाग रिवागई दर्स नि हो सकता है पहले ठीक हो लिकिन मेरी शादी के बाद तो قطन उनकी दिमागी हालत दर्स ना थी उनकी यही कोशिश थी कि मैं अपनी बीवी से दूर रहूं मुझ में और उसमें दूरी पैदा करने के लिए वो अजीब और गरीब तरीके इजाद करते जो एक दीवाना ही कर सकता है मैंने बहुत देर तक बरदाश्ट किया मुझे तमाम वाकियात वायान करते हुए बहुत शरब मैसूस होती है एक रोज मेरी बीवी गुसल खाने में नहा रही थी आपने दर्वाजे में से जांक कर देखना शुरू कर दिया मैं और क्या लिखू समझ में नहीं आता उनके दिमाग को क्या हो गया है खुदा उनकी हालत पर रह्म करे मैं यहाँ दिल्ली में हूँ अब बहुत खुश हूँ मैं यह ख़त पढ़ रहा था कि वली मुहमद आया उसके पास तकी का एक ख़त था बेरी तरह बढ़ा कर उसने कहा यह ख़त तकीन देली से अपने बाप को लिखा है सिर्फ चंद अलफाज हैं मैं ने पूछा क्या वली मुहमद ने का पढ़ लीजिए मैं ने यह अलफाज पढ़े प्रिबला वाली साहब मैं यहां खेरियसी हूँ आपने मेरा घराबाद किया है मेरी खाहिश है कि आप भी अपना घराबाद कर ले वली मुहमद ने आँखों का जाविया बदल कर अपनी नुकिली मूचों को देखा और कहा मंटो साहब लड़का होशियार हो गया है लेकिन मौला ना तो अपनी बात पक्की कर चुके है कहां वली मुहमद की मूचे थिर की एक घी बेचने वाली है पांचों घी में और सर कड़ाई में मौहावरा ठीक इस्तमाल किया है न मंटो साहब मैं हस पड़ा यह पर आज का अपसाना पकी कातिम